चलिए आज बनाते हैं साबूदाना में से एक ऐसी बढ़िया सी टेस्टी मिठाई जिसको आप व्रत में खा सकते हो। और बेस्ट बात इस मिठाई की ये है कि इसको बनाने के लिए आपको बहुत ही कम मेहनत लगेगी और खाने में ये इतनी टेस्टी बनती है कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये साबूदाना में से बनाई गई है। सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए वन एंड हाफ कप साबूदाना। इस साबूदाना को हम पहले ड्राई रोस्ट करेंगे, तो एक पैन के अंदर या फिर एक कढ़ाई के अंदर हम इसे ऐड करेंगे और फिर इसको स्लो फ्लेम पर हमें तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए सेकना है। जब तक ये साबूदाना सेक रहा है तब तक कमेंट्स में आप फटाफट से मुझे बताइए कि आप इस वीडियो को कौन से शहर से देख रहे हैं। हमें इस साबूदाने के कलर को चेंज नहीं करना है, इसको हम इसलिए सेक रहे हैं ताकि इसको ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाने में हमें काफ़ी आसानी हो। एक बार जब ये सेक जाए तो इसको थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए और उसके बाद हमें इसको मिक्सर जार के अंदर ट्रांसफ़र करके इसका एकदम ही बारीक पाउडर बनाकर रेडी कर लेना है। चलिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये जो साबूदाना का पाउडर है ये बनकर रेडी हो चुका है। आप चाहो तो इस पाउडर को एक बार छान सकते हो ताकि अगर इसमें बड़े बड़े पार्टिकल्स रह गए हो तो साइड पर निकल जाए। अब एक पैन में या फिर कढ़ाई में हम ऐड करेंगे दो से तीन बड़ी चम्मच पानी और फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक लीटर जितना दूध। हमने पैन के अंदर दूध के पहले पानी का इस्तेमाल इसलिए किया हुआ है ताकि जो दूध है वो पैन में चिपके नहीं। अब हमें इस दूध को उबालना है तब तक जब तक इसकी जो क्वांटिटी है वो आधे से भी थोड़ी सी कम नहीं हो जाती। एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखें कि बीच बीच में इसको चलाते भी रहेगा ताकि ये कहीं पर जल ना जाए। आज तो हम ये साबूदाना की बर्फ़ी बना रहे हैं, लेकिन इसके अलावा आपको और व्रत की कौन सी कौन सी रेसिपीज़ देखनी है यह आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा। अगर आपको ये जानना हो कि साबूदाना का वड़ा कैसे बनाया जाता है, साबूदाना का चीला कैसे बनाया जाता है, तो इसकी रेसिपीज़ मैंने आपके साथ पहले भी शेयर की हुई है। अगर आपने वो रेसिपीज़ ना देखी हो तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं उसके वीडियो के लिंक्स आपके साथ शेयर कर दूंगा। दूध की क्वांटिटी जब एक बार आधी हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन एंड हाफ कप जितनी चीनी। आपको इस मिठाई को कितना मीठा बनाना है उस अनुसार आप चीनी की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हो। अगर आपको ये रेसिपी सिंपल लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में हर बार की तरह हैश टैग सिंपल बॉस लिखना मत भूलिएगा। अब इस चीनी को हम पूरी तरीके से एक बार मेल्ट कर लेंगे और जब चीनी मेल्ट हो जाए तो गैस को आप बंद कर लीजिए। अब इस दूध और चीनी वाले मिश्रण को हम साइड पर रखेंगे। अब एक दूसरे पैन में या फिर एक कढ़ाई में हमें ऐड करना है वन फोर्थ कप जितना घी। घी जब हल्का सा गर्म हो जाए उसके बाद जो साबूदाना का पाउडर हमें बनाकर रेडी किया होता वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे। आप चाहो तो इस पाउडर को एक बार छान कर भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब इस पाउडर को हमें घी में तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए ही सेकना है। हमने साबूदाना को पहले भी थोड़ा सा सेका हुआ था तो इसलिए हमें इसको वापस बहुत देर तक सेकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस इसको हम दो से तीन मिनट के लिए सेकेंगे। ये जो मिठाई बना रहा है ना, ये बनाने में इतनी आसान है और काफ़ी कम मेहनत लगती है इसको बनाने के लिए कि एक बार आप इसको बनाओगे ना तो हर नवरात्रि में या हर व्रत के दिनों में इसी मिठाई को बनाकर खाओगे। चलिए तकरीबन दो से तीन मिनट हो चुकी है, तो अब जो दूध और चीनी का मिश्रण था वो हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे और फिर इन सभी को हमें फटाफट से मिक्स कर लेना है। इसको मिक्स करने में थोड़ी सी भी देरी मत करिएगा वरना इसमें लम्स यानी कि गुठलियाँ पड़ जाएगी, तो इसीलिए इसको फटाफट से मिक्स कर लीजिए।
और अब हमें इस मिश्रण को मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक ये पैन को पूरी तरीके से छोड़ नहीं देता और इसमें से जो घी है वो भी सेपरेट नहीं होने लगता। चलिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इस मिश्रण ने पैन को पूरी तरीके से छोड़ दिया है और जो घी है वो भी अब हल्का सा सेपरेट होना शुरू हो चुका है। तो अब इसमें फ्लेवरिंग के लिए हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच इतना कार्डमम पाउडर यानी कि इलायची पाउडर। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद ना हो तो आप क्या कर सकते हो कि थोड़े से दूध के अंदर केसर को ऐड कर लीजिए और फिर केसर वाले दूध को इसके अंदर ऐड कर लीजिए। इसी के साथ आप चाहो तो इसके अंदर थोड़ा से पिस्ता या फिर और कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। बस इन सभी को हमें एक बार मिक्स कर लेना है। चलिए, जो मिठाई बनाने का मिश्रण है ये बनकर रेडी हो चुका है। तो अब यहाँ पर मैंने एक टिन लिया हुआ है, आप इसकी जगह पर एक प्लेट का भी इस्तेमाल कर सकते हो और इसको हमें घी से अच्छे से ग्रीस कर लेना है ताकि ये मिठाई इसमें चिपके नहीं और काफ़ी आसानी से बाहर निकल जाए। अब हमारा जो बर्फ़ी का मिश्रण था वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे और फिर इसको हमें हर तरफ इवनली अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। अगर आपके पास इस तरीके का स्पैचुला ना हो तो आप इसकी जगह पर कटोरी की जो पीछे की साइड होती है उससे भी इसको अच्छे से स्प्रेड कर सकते हो। अब सबसे आखिर में हम इसके ऊपर वापस थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। मैंने इसमें सिर्फ पिस्ता का ही इस्तेमाल किया हुआ है क्योंकि पिस्ता मेरा सबसे फेवरेट है। आप चाहो तो इसी के साथ साथ बादाम या फिर काजू का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसको हम वापस एक बार हल्का सा प्रेस कर लेंगे ताकि ये जो ड्राई फ्रूट्स है ये इसके अंदर ऐसे चिपक जाए। एक बार जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए उसके बाद इसको फ्रिज में तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख दीजिए और फिर 10 से 15 मिनट के बाद हमें इसको पीसेस में कट कर लेना है। आप चाहो तो इसको क्यूब्स में कट कर सकते हो या फिर रेक्टेंगल शेप में कट कर सकते हो या जैसे आपको इसको कट करना हो वैसा आप इसको कट कर सकते हो। मैं आज इसको इस तरह से बर्फ़ी के शेप में कट कर रहा हूँ। तो लीजिए, ये हमारी एकदम ही आसानी से बनने वाली और सुपर टेस्टी साबूदाना की बर्फ़ी बनकर रेडी हो चुकी है। बनाने में एकदम सिंपल थी और खाने में एक नंबर बनती है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।